चंतन सिवर की सुरुवात में जो प्रेजंटेशन हुआ वो ये कहें कि सुरुवात परेटन और संस्कति मंतरी उसर ठाकुर जीने की हमारे साथ हैं मैं कल दो नए नवाचार सामने आए एक तो हवाई यात्रा करवाना है आपको तीर दर्शन में अब हवाई यात्रा इनको लूड़ होगी जी ये एक बहुती क्रांतिकारी परिवर्तन है जिसके लिए माने मुख्यमंतरी जी के दिली इच्छा है कि हम प्रदेश के भाई बहनों को हवाई यात्राओं के साथ भी जोड़ें और उनको तीर्थ दर्शन कराई इसके माध्यम से परिटन के छेत्र में क्या कुछ और नवाचाराने वाले को की परिटन भी एक बड़ा फोकस है रोजगार का माध्यम है परेटन आत्म निर्भर के शेत्र में अपनी मेती भूमिका निभाइस बात को लेकर चंतन हुआ परेटन एक ऐसा माध्यम है जहां कम पूंजी से भी हम नागरिकों को आत्म निर्भर होने के लिए प्रशिक्षन दे सकते हैं होम इस्टे रूरल इस्टे इसके उदारण है और हम बेहनों के स्वहिम साता समू बना कर उनको भी परेटन के काम का आज के साथ जोड़ रहे यानि कि रोजगार के नए आयाम अब खोलने वाला है परेटन का छेत्र अनिश्यत रूपसी बिलकुल आज आपके जिला जो प्रभार वाले हैं उनका प्रजेंटेशन होना है जी आज प्रभार के जिलों में जो इस्थिति है सब कामों को लेकर उनका भी चर्चा होगी आज चिंतन मन्थन का दूसरा दिन है पच्मणी की बादियों में सिवराज केबिनेट हमारे साथ हैं पंतरी मीना सिंग जी कल एक प्रजेंटेशन हुआ अनसूचे जाती को लेकर क्या कुछ नया नवाचार होने वाला है बहुत कुछ नया होगा बहुत अच्छे सुझाव आई हुए हैं और हम उनके उपर ही काम करेंगे मान्नी मुख्यमंत्री जी की निर्देशा अनुसार बहुत अच्छा होगा और अच्छे सुझाव सभी ने दिये हैं और जो हमारे जनजाती भाई बहनों के लिए अनसूचे जाती भाई बहनों के लिए ये जो भी सुझावा हैं सब उनके लिए कारगर होगा तो अनसूचे जन जाती बर्ग के लिए जैसा एक आयो जन हुए था भोपाल में तो कल जो बैठाक में क्या प्रेजंटेशन हुआ उसको लेकर और आगामी क्या रणनी थी क्या बीच में जाएंगे मंत्री समूझ आएगा मंत्री जाएंगे आप जाएंगे या विभागी तो फिलहाल ही जो 14 अप्रेल को अंबिटकर जैनती का कारिकम आ रहा है तो उस संबंद में विस्तिश चर्चा हुई और पहले महु में कोरोना के पहले ये कारिकम संपन्न होता रहा है अभी कोरोना काल में जरूर ये कारिकम नहीं हो पाया है अंबिटकर जैनती का तो अभी इस अज़े बास्ताव में जन जाती वर्ग का एक महायोजन हुआ था तो जो अनसुचे जाती वर्ग उसके लिए भी कुछ ऐसा है योजन नए बहुत मैंने कहा ना कि हमारे जो मंत्री समो है सभी मंत्री गणों की तरफ से बहुत अच्छे सुझाव आए और जब हम उनके उपर काम करेंगे तो निश्चित रूप से आपको पता होगा और हम आपको बता के ही सब कुछ करेंगे आज क्या पर जर्चा होने वाली आज दूसरा दिन आज ये विभागों के बारे में पूरी जानकारी मानी मुख्यमंत्री जी को और पूरे मंत्री मंडल को अगध कराना है अपने विभाग के तरफ से तो वो समय समय पर आप लोग को तो हम वह से भी जानकारी जिला जो प्रभार वाले छेतरे हैं आपके उनकी वी जानकरी हाँ वहाँ पर सरकार की जो भी योजनाय चल रही हैं वो योजनाय कितने दूर तक पहुँच पा रही हैं लोगों के हाथ तक योजना पहुचती कि नहीं उन सारे चीजों की समिक्चा है और जैसा कि आप सब जा हिए भागो के माध्यां से बनाए जाती है हर गरीब आदमी के हाथ तक पहुचाने का काम पूरे मंद्री मंडल पूरे हमारे सभी लोग करते हैं मानने मुख्यमंत जी के निरदेश वह सभी परा अगली cabinet में इसका कुछ स्वरूर देखने को मिलेगा एक अपते बाद अप्रेल में इस सुरूर हो जाएगा देखने की तीर दरसन योजना अब हवाईयात्रा से होगी तर भी बस से भी होगी ट्रेन से भी होगी सरे कोस्ष्चन और आपके विभाग का कोई नावाचार बहु लोग कल्यान की उजनाय समाच कल्यान की महिलाओं की युवाओं की कल्यान की और अधोसनचना के विकात सारी विश्यों पे बच्चों से लेकर बुजर्गों तक सब समाहे थे सरे चिंदन मंधन में तो यह कबायत है 2023 की सबी का 2023 की क्या हम लोग तो रोज चलने वाले काम लोग है तो 2018 की कमी की भरपाई जो जिन का क्रियान में कम रह गया था यह योजनाओं का रीकंस्टक्शन का मामला क्या ने उस समय भी क्रियान में कोई कमी नहीं थी को जूटे नारों के कर्ज माफित्याद इसके नाम पर लोग चागे गए बाद में लोगी समाझ में आ गया अब हमारा मैं मान की चलता हूं कि बहुत बड़ा भववत हमारा जन प्रतिनी अब जनता के साथ जाएं कर्णियादा नियोजना भी बिधायक जाएंगे तीर दर्सन नियोजना में सरकार जाएगी साथ हाँ निश्य घंटे की लगातार बैठक हुई आज ही नहीं कल भी हुई और जिस प्रकार समुद्ध मंधन के बात अमरत निकला था ऐसे ही यह जो तेरा तेरा बारा बारा घंटे दो दिन मंधन हुआ है चिंतन मंधन हुआ इससे बहुत सारे आइडियाज आए हैं बहुत सारी योजना ओ तो दूर की योजना हम लोग जो है ना वो हब जैसे भी कर सकते हैं अच्छे सुझा हुआ है रोड मैप 2023 का तैयार हो गया है तैयारी बहुत तैयारी है जो कुछ दिन आपको अच्छे लगेगी चेते हमारे साथ गोबिन सिंग राजपूज जी जिन्होंने कहा कि रोड मैप 2023 का तैयार हो चुका है बैठक खत्म हो चुकी है सहकारता के छेतर में मद्द प्रदेश आद्मरता की और बढ़ेगा हमारे साथ है अर्विन बदोरिया जी सर सहकारता के छेतर में आज सीम साब हमने भी प्रेस कॉंफिएंस ने कहा कि रोजगार सरजन के आउसर दे रहे हैं आप सहकारता के छेत में मद्द प्रदेश के हर गाओं में लगो द्योग की दश्टी से कहां कहां किस किस प्रकार का उत्पादन हो सकता वहां पर हम सहकारी समितियों के माद्यम से स्वर प्रकारी योजनाओं को ठीक से जनता के हित के लिए इंप्लेमेंटेशन हो जाए और किस प्रकास से बड़ा जिसको फिल्ट्रेशन की देश्टी से काम हो जाए लोगों को अच्छी विवस्ता एकड़ी हो जाए और लोगों को सुखान बूत का एसास हो इसके लिए हम हमारे साथ हैं उच्छा मंतरी डॉक्टर मोहन यादाओ जी सर क्या अमरेत मन्थन निकला इस 22 घंटे की मेराथन कैबिनिट का देखिए हम सब का सुखाग गये कि आज जिजदंग का वातराण बना है ऐसे में चिंतन बेटक के माध्यम से हम सब के लिए आगामी कई सारे विश्यों को तरह से लक्ष के रूप में लिया है और नई शिक्षानिती की माध्यम से हम 20 लाख युवाओं को लेकर के जिजदं सब्सक्राइब निश्चत रूप से सभी जगा मध्यपरदेश के अंदर हम लोगों ने पहले भी स्वास्त के काफी संस्ताइं खोली थी और आगे भी जो प्रोसेस हम लोग कर रहे हैं और नई यूर्जा के सांथ पूरी सरकार अपकाम कर दो हजार तेईस का रोड में तैय सब्सक्राइब निश्चत रूप से जो योजनाए हैं जनता की मध्यपरदेश की जनता के हितों में आज सरकार ने उन सबकी भी समिच्छा कियो और नए अनेक और निड़ने लिए हैं सुक्रिया से हमारे साथ है नाम खिलावन पटेल जी सर क्या अमरत निकला मंधन से कि जब भी मंधन हुए उसमें अमरत निकले- निकला है और इसमें भी अमरत निकलेगा हमारे माने मुख्मंतरी जी के सपना है कि आने बाले समय में यहमत्पुदेश सात्मिEMA मन्थन में सारे बिसाओं पर चर्चा हुई है और उसका हमारा विभाग नुछार ला रहा है हमारा विभाग हमा मैं पिछरे करके दो जिससे आने वाले समय में पंचाइतों में नगरी प्रिसासन में उसी आकड़े का हाल पारक्षन होगा प्रदेश में 27 परसंट हमारे बेटे बेटियों को नोकरी भी मिलेगी क्या अम्रत निकला मंधन से अम्रत आम जंता तक शाशन की योजनाओं का लाप मिले चाहे वो लाली लडिलश्मी हूं चाहे स्यम राइस हो चाह राशनका मामला ह या आगे जो तीर से योजना हों कुल मिला कर जब इंसान जन्म लेता है और उसके मरत्यू के मरत्यू के बाद तक की योजना जो शिवराज सिंग जे चोहां साम ने दिये और वो लाब जनता को पोचे ये मंधन का अमरत लेके हम आपका बेभाद क्यार पहले अलग-अलग जै जनता को लाब जिए अपना जीवन का जित्ता भी जुजारूपान है जित्ती भी ताकत है जनता के लिए और जनता को समर्पीद करें और जनता को काम करके दिखाए तो यह थे हरदीप सिंग डंग जी 22 घंटे की नौन स्टॉप मेराथन कैबिनेट इतिहास बना दिया और उस इतिहास के जो मंधन से क्या निकला मंधन पूरे मद्यप्रदेश को आत्म निर्भर बनाने में गतिव आई हर वर्ट के भविष्ट को और आनंदमई और सुन्दर और अतियुत्साई के से बनाया जाए उसकी सब चाचाय हुई आपके बिभाग में कोई नया नवाचार जो आत्म भर प्रदेश को देश जब से आजाद हुआ जत्ती मसमी की इंडस्ट्री लगी पांच लाग से उपड़ की और दो लाग त्युहत्तर हजान लोगों का उस समय रोजगार हुआ हमने जो अभी नई योजना आज से जाजा लोगों का नया रोजगार से जन कर नहीं तो पचाँ सितर वर्स बना हम दो साल के लो दो साल के मुख मंतरी जी का जो समापन उद्बोधन था उसमें क्या कुछ खास रहा हुआ है जिए चर्चा में ही आखरिशा में ही उद्बोधन हो गया कि सब लोग निकलो तो फिर तीन महीने बाद बेठेंगे आज जो जो तै किया उसका एक्जिक्विशन देखेंगे कुछ कमेटिया बनाई कुछ वर्ग बनाई इन सब को मिला नाई यह थे हमारे साथ मंत्रियों प्रकासक लेजाई जाए देखो हमारा दोरोज का मंधन बहुत अच्छा रहा जैस सामाव विवा की जो बाते हो रही थी उस पर भी मुने मानिय मुखमंत्री जी ने निल्लिया है जो सामाव विवा होगा उसको हम 55 रुपे पे सभी सामाल खरीब के देंगे सर सकन्यादान यूजना की साथ साथ बच्चों से लेकर बुजर्गों तक सबकी चिंता सरकार ने क अच्छा सर एक लास्ट संबोधन में क्या कहा अंतिम संबोधन में समापन संबोधन में मुखमंत्री जाको में गदगद हो गया वाकि में गदगद होगा है क्या कहा सर एक लाइन जाको हम सब मिलकर वो मुखमंत्री नहीं समझते हैं चलिए ये बड़ी लाइन कही है कि वो मुखमंत्री नहीं समझते हम सब एक हैं ये कहके एक रूपता के साथ आगे बढ़ना है